झारखंड सहित पूरे देश के किसानों के लिए एक अच्छी खबर है। अब किसानों के खेतों में लगी फसल को कीड़ों से बचाने के लिए कीटनाशक दवाओं का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। इसके लिए रांची पलांडू के कृषि वैज्ञानिकों की टीम ने सोलर आधारित लाइट ट्रैप यंत्र को विकसित किया है। इस यंत्र को रामगढ़ कृषि विज्ञान केंद्र में प्रदर्शन के लिए लगाया गया है। इसे खेतों में कीड़ों को पकड़ने वाली मशीन भी कहा जा सकता है। इस मशीन से रामगढ़ कृषि विज्ञान केंद्र में प्रत्येक दिन सैकड़ों कीड़ों को नष्ट किया जा रहा है, जो फसलों को नुकसान पहुंचाते थे।
ये शोध केंद्र जो आईसीआर का शोध केंद्र पलांडू रांची है, वहाँ के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर संतोष माली और वैज्ञानिक डॉक्टर जयपाल सिंह चौधरी की टीम की मेहनत का फल है।
सोलर आधारित ये मशीन तीन लेयर में बनाई गई है। पहले लेयर में सोलर प्लेट है, जो दिन भर सूर्य की रोशनी से इसे चार्ज करती है। अंधेरा होने पर इसमें लगे दो बल्ब स्वतः जल उठते हैं। दूसरे लेयर के एक डब्बे में मादा हार्मोन्स की गोली को रखा जाता है, जिससे रात में घूमने वाले कीड़े मादा हार्मोन्स की सुगंध से डब्बे के किनारे बैठते हैं। बैठते ही कीड़े खिसक कर सबसे नीचे तीसरे लेयर में पहुँच जाते हैं, जहाँ साबुन का घोल होता है।
इसमें जो कीड़े लगते हैं उनको ये आकर्षित करती है लाइट के माध्यम से और इसमें सेंसर लगा हुआ है और फेरोमोन ट्रैप, जिसके कारण जो हमारे हानिकारक कीट हैं वो अधिक से अधिक मात्रा में रात्रि के समय इसमें आकर फंस जाते हैं।
इस मशीन के उपयोग से सीमित मात्रा में कीटनाशकों का इस्तेमाल होगा, जिससे पर्यावरण भी सुरक्षित रहेगा और अनावश्यक लागत भी बचेगी।
इस मशीन के इस्तेमाल से कीटनाशकों के जो इस्तेमाल की जो संख्या है बहुत कम हो जाएगी, जिससे पर्यावरण भी सुरक्षित होगा और अनावश्यक लागत भी बढ़ रही है वो भी बचेगी।
एक एकड़ की खेती में इस तरह की दो और एक हेक्टेयर में पाँच मशीनों की जरूरत होगी। मशीन की कीमत पाँच से सात हजार रुपए है, जो कुछ और दिनों के परीक्षण के बाद बाजार में उपलब्ध होगी। रामगढ़ से के के तिवारी की रिपोर्ट।